मतलब बुढ़ापा बहुत बुरा होता है टाटा का।
यूजुअली हैचबैक से लोग उतनी लंबी ट्रिप नहीं करते।
नहीं करते। हाँ। क्योंकि अभी ना जैसे रनिंग है जिस हिसाब से, उसके हिसाब से हैचबैक नहीं, थोड़ी सी ऊपर बड़ी गाड़ी चाहिए। So good evening friends, welcome back to new blog. अभी हम खड़े हुए हैं साउथ गोवा। साउथ गोवा क्या पूरे गोवा की सबसे खूबसूरत जगह पे, cabo de rama. तो आज हम घूमने आए थे cabo de rama. बहुत दिन हो गए थे इधर आए हुए और हम देखना चाह रहे थे मानसून में कैसा हो रखा है cabo de rama. तो अक्षु मोनिका अभी उधर बैठे हुए हैं, कुछ फ्रेंड्स हैं साथ में। cabo de rama हमें काफ़ी टाइम हो गया था आए हुए, तो चलो पहले शुरू करते हैं। तो ये अभी मैं खड़ा हुआ हूँ पीछे की साइड, तो ये देखो इधर की तरफ बादल हैं थोड़े थोड़े, धूप तो नहीं निकली वरना यहाँ से सनसेट बहुत अच्छा होता है। और ऐसा कहा जाता है कि जिसने cabo de rama नहीं देखा गोवा आके तो उसने कुछ नहीं देखा। इधर कुछ गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं। और अब मैं आपको दिखाता हूँ मेन अट्रैक्शन यहाँ का। ये देखो क्या व्यू है, सच में बहुत ही मज़ेदार नज़ारे हैं। और यहाँ से अगर हम सीधे चलेंगे ना तो ये सामने आपको सी दिख रहा है ये, तो यही लोकेशन जो है इसी को देखने के लिए ना लोग यहाँ पे आते हैं। क्लिफ से खड़े होने के बाद में जो यहाँ से नज़ारे हैं, जो एक नीचे का व्यू है ना सी का, वो मतलब शब्दों में तो नहीं बोल सकता मैं उसको, आपको दिखा ही सकता हूँ बस। बाकी आप खुद से कमेंट करके बताना कि भाई कैसा लगा। ये है यहाँ से नीचे का व्यू, इस तरह का कुछ कुछ यहाँ से सिनेमैटिक लेके वो भी दिखाऊंगा आपको ये। और बहुत सारे रिजॉर्ट भी यहाँ पे बनने लगे हैं, अभी नए भी बन रहे हैं। और एक ये भी बहुत प्यारा व्यू है। ये आपको लग रहा होगा कोई यहाँ पे ना बंदा लेटा हुआ है, मैं अभी इधर दिखाता हूँ। और लग रहा होगा आपको बंदा लेटा हुआ है, पर ये ना पत्थर की कटिंग ही ऐसी है, मतलब बहुत ही शानदार जगह है ये। जब भी मैं आता हूँ दिल खुश हो जाता है, और जितनी बार भी आता हूँ तो बोर तो कभी होते ही नहीं।
तो ये इस साइड जो है यहाँ पे आगे जाके पड़ता है cabo de rama fort, but हम हो गए हैं लेट तो उधर तो नहीं जा पाएंगे आज। और ये देखो इधर का व्यू, ये सारी पहाड़ियाँ ही हैं इधर। और यहाँ से नीचे का क्लिप भी है, थोड़ी थोड़ी धूप निकली है अभी ये, तो एटलीस्ट धूप निकल गई फाइनली अभी। पर उतना सूरज मतलब बाहर नहीं है जितना होना चाहिए, हल्की हल्की है, कब बादल आ जाए कुछ पता नहीं अभी। तो अभी घर पहुंच चुके हैं, घूम फिर के तो आ गए थे। और अभी बात करते हैं हम 4Life की। तो 4Life के बारे में आप जानते ही हो, पहले से हमने काफ़ी कुछ बता रखा है। मैं वैसे प्लेलिस्ट दे दूंगा, किसी को भी अगर 4Life के बारे में कुछ भी जानना है तो आप जाके जान सकते हो प्लेलिस्ट के थ्रू वीडियो देख के हमारी। तो 4Life के बारे में आज हम बताने वाले हैं कुछ, एक स्पेशल ऑफ़र चल रहा है उसके बारे में, जिसका नाम है BOGO offer, buy one get one. उस पर आप एक प्रोडक्ट लेते हो तो एक प्रोडक्ट आपको मिलेगा दूसरा। तो कौन-कौन से प्रोडक्ट हैं, एक तो हम वो प्रोडक्ट आपको बताने वाले हैं इसमें। और ये बहुत स्पेशल ऑफ़र है, केवल 22 जुलाई से लेके 25 जुलाई तक, मतलब 22 जुलाई से 25 जुलाई तक ये ऑफ़र है केवल। तो इस पीरियड में मतलब आप ये प्रोडक्ट परचेज़ कर सकते हो, कोई आपको इसके ऊपर डिलीवरी चार्जेस नहीं देना, कुछ मतलब शिपिंग चार्ज वगैरह कुछ नहीं देना है। तो ये एक मतलब अच्छा सुनहरा अवसर है आपके पास में, तो जाके आप अभी इसको ना ऑर्डर कर सकते हो।
तो ये जो ऑफ़र चल रहा है ये चार प्रोडक्ट्स पे चल रहा है, ग्लूकोज, रियोविडा, टीएफ प्लस और बेलेवी।
बिल्कुल।
ये चार प्रोडक्ट हैं जिन पे ये ऑफ़र चल रहा है। और इनके फीचर्स क्या-क्या हैं उसकी बात करते हैं पहले। तो सबसे पहले बात करते हैं ग्लूकोज की। ग्लूकोज आपके इम्यून सेल्स को एजुकेट करता है। जो इसमें चीज़ें हैं वो हैं मिनरल्स हैं, हर्ब्स हैं और फाइटोन्यूट्रिएंट्स हैं जो कि सपोर्ट करते हैं आपके हेल्दी हार्मोन प्रोडक्शन में, हेल्दी ग्लूकोज लेवल और पैंक्रिएटिक हेल्थ को भी सपोर्ट करता है। तो सेकंड है रियोविडा। तो रियोविडा जो है वो आपके जो immune system है उसकी नेचुरल एबिलिटी को सपोर्ट करता है, जो बाहरी खतरे होते हैं उनसे उनको रिकॉग्नाइज करने के लिए, उनके अगेंस्ट रिस्पॉन्ड करने के लिए और उनको फ्यूचर में याद रखने के लिए। और थर्ड है टीएफ प्लस। तो ये जो है ये आपके immune system को एजुकेट करता है, एनहेंस करता है और बैलेंस रखता है with exclusive TF factor formula. और अब बात करते हैं फोर्थ प्रोडक्ट की। फोर्थ प्रोडक्ट है बेलेवी। तो ये आपके इम्यून सेल्स को एजुकेट करता है और जो सेल की हेल्दी ग्रोथ एंड फंक्शनिंग में हेल्प करता है।
तो ये चार प्रोडक्ट हैं जिन पर क्या ऑफ़र चल रहा है बाई वन गेट वन। तो अगर आप ख़रीदना चाहते हैं कोई भी इसमें तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके वहाँ से आप चेक कर सकते हैं और परचेज़ भी कर सकते हैं।
तो ये मेरे हिसाब से बहुत सुनहरा अवसर है आपके लिए। केवल 22 जुलाई से 25 जुलाई तक जाइए और अभी जाके परचेज़ कीजिए। सो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, ये है अगली सुबह और अब अगली सुबह हम थोड़ा सा निकले थे घूमने के लिए, तो सोचा कि Tata Ka Budhapa देखा जाए। काफ़ी लोग बोलते हैं Tata Ka Budhapa कैसा हो रखा है, मतलब बुढ़ापा बहुत बुरा होता है टाटा का, ऐसा बहुत लोग बोलते हैं, बहुत सारे लोगों ने बोला। तो अपनी गाड़ी का देखते हैं बुढ़ापा कैसा जाने वाला है। पहले गाड़ी को एक बार दिखाता हूँ आपको कैसी कंडीशन है अभी।
और देखो कैसा होता है, जैसे हमारी गाड़ी का जो है वो रनिंग बहुत ज़्यादा है, जैसा कि आप सबको पता ही है, हमने बहुत लंबी लंबी ट्रिप्स भी की हैं।
हाँ बिल्कुल
यूजुअली हैचबैक से लोग उतनी लंबी ट्रिप नहीं करते, तो बहुत ज़्यादा चली भी है।
नहीं करते, हाँ।
और जब गाड़ी चलती है ना तो थोड़ी बहुत तो छुटपुट छुटपुट प्रॉब्लम्स आती रहती हैं, वो कोई बड़ी बात नहीं होती।
प्रॉब्लम्स आती हैं, हाँ।
पर मेजर प्रॉब्लम अगर कोई आती है तो फिर उसको बुढ़ापा ख़राब कहा जाता है।
बिल्कुल।
और वो अभी तो तरीके से बुढ़ी भी नहीं हुई है अगर कहा जाए तो।
<laughs> तो अगर देखो वही बात करते हैं गाड़ी के चलने की, तो गाड़ी चली है seventy two thousand four hundred seventy eight, मतलब बहत्तर हज़ार पाँच सौ आप मान लो। और गाड़ी की कंडीशन अगर हम देखें तो अंदर से गाड़ी में कोई साउंड नहीं है गाड़ी के अंदर, तो मतलब अभी तक कभी मुझे वैसे कोई मेजर दिक्कत नहीं आई। एक जो प्रॉब्लम आ रही थी इसकी स्टेयरिंग वाली, जो मैंने बताया था खटखट की आवाज़ आती थी, अभी वो कम हो चुकी है। और वैसे भी उसको ना रेक्टिफाई कर दिया था शोरूम वालों ने, बट हाँ उसका खर्चा थोड़ा ज़्यादा आ रहा था, इसलिए मैंने उसको ना छोड़ दिया कि चलो कोई नहीं अभी रुक के कराएंगे। वो बोल रहे थे कि इसके बिना भी आप चलाओगे तो दिक्कत कुछ नहीं है, बस हाँ ये साउंड का आपको प्रॉब्लम होगा थोड़ा, तो वो झटकों में ही आती है, वैसे नहीं आती टक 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 की। तो वो वहाँ पे कोई रोड है तो वो रोड डली है जिसका उन्होंने लगभग चौदह हज़ार के आसपास खर्चा बताया था। तो इसको मैं अभी इस अगली सर्विस पे वैसे चेक करा दूंगा पूरा। बाकी जैसी मेरी रनिंग है तो टायर मैंने चारों चेंज करा दिए, आगे इसमें मैंने डलवाए थे सीएट के, और पीछे वाले जो टायर हैं वो डलवा रखे हैं मैंने ब्रिजस्टोन के। ब्रिजस्टोन वाले मुझे थोड़े महंगे पड़े, और ये पिछले वाले जो डलवाए थे ये फिफ्टी थाउजेंड पे डलवाए थे, और अगले वाले मैंने डलवाए हैं सिक्सटी थाउजेंड किलोमीटर पे। तो मतलब दो मैंने पहले डलवा दिए थे, दो बाद में, और उसके बाद ये रोटेट करा रखे हैं, और उसके बाद दस हज़ार किलोमीटर चल गई है। तो एक तो एक मुझे इसके ना टायर रोटेट कराने हैं, ये ज़रूरी है। टायर रोटेट होते रहते हैं तो उससे क्या है फिर आपके टायर की लाइफ ना और अच्छी हो जाती है, वो रोटेट होने ज़रूरी है। तो अब ये रोटेट कराने पड़ेंगे मुझे। तो ये तो हो गई बाहर से। एक बार इंजन और दिखाता हूँ कैसा है, किस तरह की कंडीशन है, क्योंकि काफ़ी लोग पूछते हैं और काफ़ी लोग शुरू में मुझसे जुड़े थे, तो मैंने सोचा कि एक यहाँ पे छोटा रिव्यू बताना चाहिए भाई Tata Ka Budhapa कैसा है। तो इंजन को लेके मुझे अभी तक गाड़ी से मतलब कोई भी शिकायत नहीं है। इंजन को अगर मैं देखूं तो इंजन की परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया है, माइलेज वगैरह भी अच्छा निकालती है। वो डिपेंड करता है कैसा हाईवे है कैसा वो है। हाँ बैटरी इसकी ख़राब हो चुकी है, तो बैटरी अभी इसकी डल जाएगी। बैटरी मैंने ऑलरेडी मतलब बात हो गई है मेरी, डलवाने जाने का टाइम नहीं मिल रहा बस। तो ये एमरोन की थी इसमें बैटरी, और इसका क्या है अभी तेजाब वगैरह निकला है शायद बाहर, तो ये थोड़ी सी ये दिक्कत हुई है। और बैटरी का क्या है, देखो ये प्रॉब्लम को आप ये नहीं बोल सकते कि गाड़ी का बुढ़ापा ख़राब है, बैटरी किसी भी गाड़ी की ख़राब हो सकती है। और लगभग पौने तीन साल चल चुकी है, तो पौने तीन साल में और तीन साल में बैटरी की लाइफ ना हो जाती है ख़त्म। और पचास हज़ार किलोमीटर या, लेकिन मेरी चल गई सेवेंटी टू थाउजेंड किलोमीटर साल। हाँ अभी तीन नहीं हुए, तीन साल में अभी दो तीन महीने हैं बस। तो इसको मैं बैटरी का मतलब Tata Ka Budhapa तो नहीं बोलूँगा, बाकी खटपट और छोटी मोटी जो आवाज़ें हैं वो ऐसी कुछ आवाज़ इसमें आ नहीं रही अभी तक। कभी आपको अगर मौका मिले किसी को, अगर डाउट हो तो गाड़ी में साथ बैठना <laughs> फिर आप चेक करना। वैसे जो भी बैठता है वो यही कहता है कि यार इतनी चलने के बाद आपकी गाड़ी इतनी शांत कैसे है। तो एक फ़र्क पड़ता है कि एक हाथ पे चल रही है गाड़ी। अगर बहुत सारे लोग चलाते हैं एक गाड़ी को और एक सिंगल हैंड चली हुई होती है, उस चीज़ का भी फ़र्क पड़ता है। हल्की कभी-कभी साउंड आती है इसकी, ये तो ये मुझे कराना पड़ेगा। थोड़ी सी ये रबड़ें शायद लूज हुई हैं, रबड़ों को थोड़ा सा मुझे इनको चेंज कराना पड़ेगा शायद, क्योंकि कभी-कभी थोड़ी शीशे की आवाज़ आती है इस वाले की, है ना। जब हाफ खोलते हैं तो हल्की हल्की आवाज़ आती है, मगर ये छोटी मोटी दिक्कतें हैं। इतना चलने के बाद ये दिक्कतें आनी लाजमी है, चाहे कोई सी भी गाड़ी हो। और ये मैंने आज काफ़ी दिन के बाद खोल के देखी है, अगर ये तेजाब जैसे निकल रहा है ना बैटरी का, तो ये अब मैं टालूँगा नहीं, जल्दी बैटरी रख दूंगा ला के इसमें। मतलब अभी मैं सोचा था कि और थोड़ा टाइम मिलेगा जैसे तभी जाऊंगा, पर अब मुझे लग रहा है जाना पड़ेगा, पहले ये काम करना पड़ेगा इम्पोर्टेंट।
लेकिन बाकी चीज़ों पे
कूलेंट वगैरह, कूलेंट वगैरह भी कम हुआ है क्या? नहीं, तो कूलेंट तो आज तक इसका कम हुआ ही नहीं कभी भी, मतलब कितनी लंबी चलाई मैंने। तो जी काफ़ी लोग जैसे पूछते थे Tata Ka Budhapa कैसा होता है कैसा होता है, तो अभी तो देखो बहुत बढ़िया जा रहा है Tata Ka Budhapa. और अभी टाटा में मतलब वो पहले जैसी बात नहीं रही है, जैसे पहले लग, लगता था ना कि लोगों को एकदम कि बुढ़ापे में टाटा की गाड़ियाँ बोल जाती हैं, आवाज़ करने लगती हैं, तो अभी तो भाई इसने करी नहीं है। और seventy two thousand five hundred kilometre के आसपास चल चुकी है, तो ये कम रनिंग नहीं है, लगभग पौने तीन साल हुए हैं। तो उस हिसाब से मुझे तो भाई सही लगी और मैं सेटिस्फाई हूँ अभी तो इसके साथ में। बट देखेंगे, गाड़ी तो मुझे देखो वैसे बदलनी तो है, वो नहीं चाहिए कि भाई हैचबैक ही लेके अब आप इतने लंबे लंबे रास्ते पे भागते रहो। थोड़ा सामान वामान ये सब चीज़ें रखने के हिसाब से चाहिए, थोड़ा बूट भी अच्छा चाहिए। तो वो देखेंगे, अभी डिसाइड करेंगे कौन सी गाड़ी पर जाना है, क्या करना है, अभी उस पर रिसर्च चल रही है अपनी। बाकी ये था Tata Ka Budhapa, जो मुझे लगा कि आपके साथ शेयर करना चाहिए। काफ़ी मेरे यहाँ पे सब्सक्राइबर हैं जो टाटा की गाड़ियाँ चलाते हैं स्पेशली, और उनको पता भी चले कि हाँ कैसी चल रही है गाड़ी, कैसी नहीं चल रही। तो वैसे तो मैं MotoWheelz पे इसकी रिव्यू देता रहता हूँ, पर इस चैनल पे कम हो गए थे, तो मैं सोचा कि चलो आज के इस व्लॉग में इसको ऐड करते हैं।
हाँ, पर ये चैनल पे और जहाँ पे हम खड़े हैं ना, यहाँ पे साउंड एको होती है।
हाँ।
मैं बहुत देर से यही नोटिस कर रही हूँ, हरविंदर इतनी देर से बोल रहे हैं, मैं शांत होकर सुन रही हूँ, हरविंदर यहाँ से बोलते हैं, उस साइड से कहीं से साउंड एको होके आती है। आप बोल नहीं, वो तो चिड़ियों की है, दैट्स नॉर्मल, पर एको होती है।
हाँ, और यहाँ ची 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 आवाज़ें भी आ रही हैं ना। हाँ।
कोई कुछ तेज से बोल के देखो, बोल के रुक जाना एकदम।
हाँ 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 आती है। तो चलो मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then take care, bye bye.